हेलो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद करते हैं सब चंगा होगा वैल तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 2015 में रिलीज हुई जहां प्यार तो बेंतहा होता है लेकिन उसमें कुछ ऐसी रुकावटे आती है जिससे मूवी में इमोशनल सीन्स की भर्मान आ जाती है और अंत में ये प्यार कितना कामियाब होता है उसे जानने के लिए आपको बने रहना पड़ेगा वीडियो के अंतर तर पिच्चर की जिकर था दरसल वही हमारी आज की कानी है इसके बाद हम जोयू नाम की एक लड़की से मिलते हैं जो प्लेन में रो रही होती है साथ ही आपको बता दें ये प्यार के नगमे सुनाने वाली कोई और नहीं जोयू ही होती है लेकिन भाई सहब शब्दों के इतनी प्रैक्टिक करने के कोशिश की थी जोयू से होस्पिटल लेकर जाती और अपनी बहन की फोन हिस्ट्री से पता चलता है कि यहां मामला तो प्यार का है वो बिना देर कि उस लड़के से मिलने उसके आफस जाती है लेकिन वो शक्स वहां कोई वरकर नहीं बलकि कमपनी का मालिक होता है और उसकी बहन लिन से करती है चलि जड़ को मांगते हैं और वहां से चली जाती है गर पहूंचे जो अपनी पहनकी क्लास लगा देती है और उस्से खूब डारती है और यह लिश्तान्पर करनी का एक वरकर बिल्डिंग के टॉप पर खड़ी होकर आत्मत्या करने जा रहा था क्योंकि उसे कंपनसेशन नहीं मिला था इन सब नौटंकियों के भी उस कंपनी का मालिक लिन भी वहीं पहुंच जाता है और जो की मदद से मामले को रफद रफद कर देता है इस इंसिडेंट के बाद दोन मजाक में शादी करने को बोलती है जिसे लिन नजर अंदास कर देता है वहीं दूसरी तरफ आफिस में जो और लिन के साथ होने के अफ़ाउड रही थी तब यह आफिस का बॉस जो को बुलाकर उसे बताता है कि लिन की कंपनी में लीगल टीम की डिमांड है अगर वो उससे बात करे तो शायद उसके फर्म का काफी फायदा होगा आखरकार लिन की कंपनी में प्रेजंटेशन देने के लिए उन्हें चांस मिल जाता है और यह प्रेजंटेशन जो का फ्रेंड देने वाला था लेकिन अचानक से उसे दो नंबर आ जाती है और वो बिना बताए वहां सब लोग पार्टी में मगन थी वहीं जो लिन के बाद जाकर कॉंट्रेक्ट के लिए थैंक्यों बोलती है क्योंकि वो जानती थी कि हो ना हूँ ये कॉंट्रेक्ट उसे सिर्फ लिन की दोस्ती के वज़े से मिला था वरना कहा राजा भोज और कहा गंगु तेली इसी दौर खत्म कर देगा जिसका जवाब लिन ना में देता है जो को लगता था कि लिन उसे उसकी बेहन की तरह पागल बना रहा है इसलिए वह उससे कहती है कि अभी भी उसके पास समय है वो चाहे तो कॉंट्रेक्ट कैंसल कर सकता है और ये बोल कर वहां से चली जाती है घर और उसे प्यार का इजहार कर देता है जिससे सुनकर एक बार तो जो शॉक्ड रह जाती है लेकिन कहीं ना कहीं वो भी उसे लाइक करती थी इसलिए इस बार मना नहीं कर पाती वैल दोनों में कुछ सेकंड की किस होती है लेकिन जो अभी पूरी तरीके से कंफर्टेबल नह जाता है जिससे जो को कुछ शक होता है और वो लिन का पीछा करने लगती है मगर यहां लेन अकेला ही होता है और वो जो को बताता है कि काम के सिलसले में थोड़े दिन के लिए विदेज जा रहा है और क्या वो वहां से उसको कॉल कर सकता है जिस पर साइलेंटली स्माइल कर कि जो हां का इशारा कर देती है आगे हमें पता चलता है कि जो को टूर पर फॉरण जाना था और लिन की भी फ्लाइट वहीं पर आने वाली थी इसलिए दोनों ने मिलने का प्लैन कर रखा था हाला कि जादा तेज तूफान चलने के वज़े से लिन समय से नहीं पहुंच पात मगर फिर भी जो उसका वेट करती है और अट दा लास्ट देर से ही सही दोने एक दूसरे से मिल जाते हैं यहां यह दोनों ना सिर्फ एक दूसरे के साथ बहतरी टाइम स्पेंड करते हैं बलकि प्यार की सारी सीमाएं लांग जाते हैं दोनों अब सीरियस रेलेशन्शिप म देख लेती है और उसे महां लिंग से पता चलता है कि वो दोनों जल्दी शादी करने वाले हैं अपने बच्पन के क्रश से उसकी शादी के बाद सुनकर चियांग को भेहत बुरा लगता है लेकिन वो शो नहीं करती और फिर हमें यह पता चलता है कि जो और लिंग की प्राइ यहां तक कि लिंग से भी नहीं अब हम लिंग को एक पार्टी में देखते हैं जहां पर जो भी आई हुई होती है लिंग से बात करने के लिए उसके पीछे जाता है और उसे पकड़ कर दुबार अपने प्यार का यकीन दिलाता है लेकिन इस बार ये बात इन दोनों में नह हो रही होती बलकि जो की नलायक बेहन भी ये सब सुन रही थी और उसे लगता था कि उसकी बेहन ने उसका प्यार चीन लिया है इसलिए वो अब अपनी जान देने के लिए उसे बिल्डिंग से कूच जाती है और चाहा कर भी लिन और जो उसे बचा नहीं पाते हाला कि बदल लेते हैं कहानी यहां से थोड़ा फास्ट फरोड हो जाती है और लिन अब गुमसुम सा रहने लगा था और अंदर ये अंदर वो भी रोता था वहीं जो उसे काफी शॉप वाले रास्ते से रोजाना गुजरते हुए अपने प्यार को याद करके काफी मायूसी हो जा जाती है उमीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर हां तो इसे लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और ऐसी कमाल की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा शुकरिया